दोस्तों, यहाँ पे अगर आपने फर्जी LOAN APP से लोन लिया और आप उसका रीपेमेंट नहीं कर रहे हो तो अभी तक तो ये कॉन्टेक्ट्स को हैक करते थे, फोटो वायरल करते थे, धमकी देते थे, गाली गलौज, बदतमीजी, ब्लैकमेल सब कुछ करते थे। लेकिन एक नया ही मामला सामने आया है कि अब ये डायरेक्टली अगर आपने लोन नहीं चुकाया, जो भी आपने अकाउंट लगाया था, मतलब जिसमें पैसा लेना चाह रहे थे, उस अकाउंट की डिटेल्स को ये हैक करके पैसा आपके अकाउंट से काट लेंगे। जो भी होगा दस हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार ऐसा काट लेंगे। अभी हाल ही में हमारे सब्सक्राइबर के करीब चौदह हजार रुपए कुछ उनके अकाउंट से कटे हैं। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। अब वो एकदम पागल से हो चुके हैं, बौखला गए हैं, उनका दिमाग खराब हो गया है कि वो करें क्या कि चौदह हजार रुपए उनके अकाउंट से कट चुके हैं। ठीक है, तो अब ऐसे में क्या करें? उन्होंने एक फर्जी LOAN APP से लोन लिया था, अब उनका दिमाग खराब हो गया। अब आपके दिमाग में बात आ रही होगी सर आप खुद ही बोलते हो कि फर्जी LOAN APP को लूटो लूटो लूटो, तो सर आप लूट तो रहे हैं, तो हमने उसमें अपना अकाउंट नंबर लगा रखा है, अकाउंट अपना ओरिजिनल लगा रखा है, अब हम क्या करें? ऐसे तो हमारी भी जो है पैसे काट लेगा। दोस्तों यही हकीकत जानने के लिए मैंने पूरा इसको सर्च किया, इसकी जांच की अपने लेवल से, तो सच्चाई कुछ और निकल के आई कि आखिर ये कर क्यों रहे हैं। मेरा भी एक बार के लिए दिमाग खराब हो गया था यार आखिर ऐसा कैसे कर सकते हैं फर्जी LOAN APP वाले। तो मुझे क्या पता लगा, यही आज मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट से देखना तभी जानकारी मिलेगी, अदरवाइज आप गाली बकते जाओगे क्योंकि आपको समझ में बात आएगी नहीं, पूरा वीडियो देखोगे नहीं, इसीलिए। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि मेरी किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। और साथ ही साथ मेरे टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिए, स्क्रीन पे आईडी लिख के आ रही होगी at the rate Vinay L B zero, और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे रहा हूँ। डायरेक्टली भी आप जो है टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो मैं यूट्यूब पे नहीं बोल सकता हूँ, अपने टेलीग्राम चैनल पे बोल देता हूँ आप लोगों की हेल्प के लिए, तो प्लीज ज्वाइन कर लीजिए। कैसे लूटना है फर्जी LOAN APP को, आपका डॉक्यूमेंट इश्यूज ना हो, ये सब इस चीजों की तरह की बातें मैं बोल देता हूँ, इसलिए जरूर ज्वाइन करें। तो दोस्तों यहाँ पे हमारे यूपी लखनऊ के एक सब्सक्राइबर हैं, काफी दिनों से हमसे जुड़े हुए हैं, बातचीत करते हैं। उन्होंने एक नया केस हमको बताया कि सर आपके मुताबिक मैंने काफी फर्जी LOAN APPS को लूटा, लेकिन यहाँ पे एक LOAN APP वाला मुझको कॉल करता है, मुझसे रिपेमेंट के लिए बोलता है, और मुझे अच्छे से पता है कि मेरी फर्जी कॉन्टेक्ट बनी हुई है। मैं सीधे से बोलता हूँ, तो जो करना है कर ले, मुझे मैं घंटा पेमेंट नहीं करूंगा तेरा, क्योंकि फर्जी कॉन्टेक्ट लिस्ट बनी है, तुम लोग कुछ नहीं कर पाओगे। मतलब मैंने उसको खूब अच्छे से लताड़ा, मैंने कहा जो करना है कर ले, ये वो, मैंने उससे खूब बकवास करी। लेकिन उसने मुझको एक लास्ट में एक लाइन बोली कि बेटा तू कुछ भी कर ले, तेरी फर्जी कॉन्टेक्ट लगी कोई बात नहीं, तेरे बैंक से पैसे काट लूंगा। उसने ये धमकी दी थी, उसके करीब एक दिन बाद उनके अकाउंट से पैसे कट गए। और ये बात अभी हाल ही की है, यही इसी 25 मई की बात है। तो जब ये सब चीजें हुई उनके अकाउंट से चौदह हजार रुपए, दो, चौदह हजार दो सौ पैंतीस रुपए उनके अकाउंट से कट गया। अब यहाँ पे उनका दिमाग खराब, उन्होंने हमको पूरा अपना डिटेल दिया, पूरी बात बताई, समस्या बताई, अरे ऐसा हो गया ऐसा हो गया। एक दिन तो मेरे को यही पता करने में लग गया क्या हुआ क्या। तब मेरे को पता लगा कि जब मैंने उनकी अकाउंट डिटेल्स दी तब मेरे को असली चीज पता लगी। वो क्या पता लगी दोस्तों, यहाँ पे मैं ये पता लगा कि जो एजेंट था वो उनके दिमाग के साथ खेल रहा था।
वो इसलिए खेल रहा था और दिमाग के साथ खेलने के साथ साथ मतलब इत्तेफाक देखो क्या हुआ, जो हमारे सब्सक्राइबर है उनके चौदह हजार जो रुपए कटे हैं वो इस एजेंट ने या किसी फर्जी ऐप ने नहीं काटे अकाउंट से। जी हाँ दोस्तों, यह मैंने पहले भी बोली है कि कोई भी फर्जी LOAN APP आपके अकाउंट को हैक नहीं कर सकती। अकाउंट नंबर दे दिया तब भी घंटा फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, अपनी और डिटेल्स मत दो, आप यूपीआई पिन दे दो, मोबाइल बैंकिंग दे दो, अब मोबाइल बैंकिंग का सारा दे दो, मोबाइल नंबर का एक्सेस दे दो, मतलब ये नहीं देना आपको। अकाउंट नंबर अगर आपने दे दिया किसी को तो घंटा फर्क नहीं पड़ रहा, पैसे आ ही रहे हैं, जा नहीं रहे उससे। मेरा कोई अकाउंट नंबर ले लो, मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता, पैसे कोई डालेगा ही, डिपॉजिट ही करेगा, उसमें आप ही का फायदा है। यहाँ पे हुआ क्या था, जब मैंने चेक किया बैंक का स्टेटमेंट तो उसमें मैंने देखा कि उनका जो पैसा ये कटा है किसी फर्जी ऐप ने नहीं काटा है, उनका कोई ईसीएस यानी कि ई मैंडेट लगा है, उनकी कोई किस्त कटी है। मैंने उनसे पूछा कि क्या तुम्हारा कोई लोन चल रहा है, उन्होंने बोला कि हाँ सर मेरा लोन चल रहा है, नवी से उनका लोन चल रहा था, क्योंकि वहां पे एन ए करके लिख के आया था, मैं समझ नहीं पा रहा था क्या लिखे, क्योंकि वो कट गया। और नीचे लिख के आया था फिन एफ आई एन। नवी जब भी कोई पैसे भेजता है तो N A V I F I N ऐसा इसलिए होता है, नवी का नवी और फिर सबका एफ आई एन, इसलिए। तो जब मैंने वहां पे N A F I N लिखा देखा तो मुझे शक हो गया। तो मैंने पूछा, मैंने आपने कोई लोन लिया? और बोला मैंने सर लोन ले रखा है, नवी से करीब उन्होंने एक डेढ़ लाख के आसपास का लोन ले रखा है जिसकी किस्त चल रही है, उन्होंने खुद बोला। तो मैंने कहा सर अपना पहले चेक करो, बैंक का स्टेटमेंट पहले पूरा तो चेक कर लो। तो मैंने उनसे बोला कि सर आपके चौदह हजार जो कटे हैं, आपको पता किस चीजें कटे, आपकी जो किस्त चल रही है नावी की उसके कटे हैं, और आपका जो लोन चल रहा है उसका ये पैसा है भैया, फर्जी लोन आपने नहीं काटा है, नावी का आपका ये जो है किस्त कटी है जो आपका लोन चल रहा है, आपके हर महीने की पच्चीस तारीख को ये पैसे कट रहे होंगे। मैंने पिछले महीने का भी उनका स्टेटमेंट देखा, पिछले महीने यानी कि जो चल रहा था अप्रैल, तो पच्चीस अप्रैल में ही पैसा कटा है, पच्चीस मार्च में भी कटा है, फरवरी तक का मैंने जनवरी तक का देखा, लगातार उनके वही लगातार किस्त कटती आ रही है। तो मैंने उनको कहा यार सर आप इतने समझदार आदमी हो, आप कैसे ये सोच सकते हो? मतलब उस एजेंट ने कहा, मतलब आज एजेंट ने कहा चौबीस को शाम को, और कल उनकी पच्चीस तारीख में पैसा कट गया, तो उनको लगा कि यार मेरा पैसा कट गया, ये उसी मतलब जो एजेंट ने कहा था मेरा उस चीज से कट गया। तो वो मेरे को कह रहे हैं सर आपने गलत जानकारी दी है, आप फर्जी आपको लूटने को बोलते हो, हमारा तो नुकसान हो गया, ये हो गया। तब उनका रिलैक्स हुआ दिमाग कि सर मैं माफी चाहूंगा कि मेरे से गलती हो गई समझने में, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैंने स्टेटमेंट का पहले स्टेटमेंट चेक तो कर लेते, मतलब इतने आप हड़बड़ा गए कि मतलब आपने खुद से ये जानने पता करने की कोशिश नहीं करी कि यार जो ये पैसा कट रहा है कि ये कोई मैंने जो लोन लिया है उसकी किस्त कट रही है, साफ साफ लिख के आ रहा है एन ए, ठीक है ना, किसी स्टेटमेंट में लिख के आ रहा है नावी फिन, फिनसर्व होता है नावी फिनसर्व प्राइवेट लिमिटेड करके ऐसा कुछ नाम है ना, तो फिन एफ आई फिन लिखा था, पूरा नहीं लिख के आता है, तो उसमें साफ साफ लिख के आ रहा था उनका जो ईसीएस कटा है, पैसा कटा है इस चीज के माध्यम से।
तो ये चीजें हैं, ऐसा कभी भी नहीं हो सकता कि ये फर्जी LOAN APP वाले आपके बैंक से पैसा खींच लें, कभी नहीं हो सकता। ये क्या कोई खींच ले, हाँ कोई हैकर है बहुत बड़ा वाला, अब आपने या फिर तो अपनी आधार कार्ड की डिटेल्स किसी को दे दी है, ठीक है, या आपने अपना मोबाइल नंबर की सारा एक्सेस दे दिया है कि उसके बाद ओटीपी वगैरह जा रहा जो आपके बैंक में मोबाइल नंबर पड़ा उस पर। अगर ये चीजें की हैं तो ही आपका BANK ACCOUNT खाली होगा, आपका BANK ACCOUNT कोई हैक कर सकता है, उसमें से पैसे काट सकता है, तभी होता है। या आपने एटीएम कार्ड डिटेल्स दे रखी है, डेबिट कार्ड की दे रखी है, क्रेडिट कार्ड की दे रखी है, कुछ भी है, अगर आपने किसी थर्ड पार्टी को, किसी दूसरे इंसान को अपना एक्सेस दिया है तभी ऐसा होगा। इस बात का मैंने पहले ही बोला है और आज फिर बोल रहा हूं, फर्जी LOAN APP वाले आपके अकाउंट से कभी भी पैसा नहीं काट सकते हैं। और आज फिर बोल रहा हूं, कभी नहीं काटेंगे। बस अकाउंट नंबर आपको दुनिया में कहीं चला गया, अकाउंट नंबर से कोई कुछ भी खास नहीं कर सकता है। निन्यानवे पॉइंट निन्यानवे परसेंट पूरी उम्मीद यही है, पूरा गारंटी के साथ बोल रहा हूँ। एक परसेंट तो कुछ भी हो सकता है, कोई बड़ा हैकर है, अब आपके अकाउंट नंबर से कुछ भी कर ले, हैकर की छोड़ के कोई नॉर्मल इंसान के किसी की बस की बात नहीं है कि जो आपके अकाउंट से खाली कर ले। तो फर्जी LOAN APP तो बहुत दूर, उन्हें उनको कुछ भी नहीं पता, वो कहीं कुछ भी नहीं कर सकते हैं। तो उनको वो रिलैक्स किया। अब मैं यही बात आपको कहना चाहता हूं कि यार थोड़ा दिमाग चला लिया करो, आपका पैसा किसी और चीज का कट गया है, पहले चेक कर लो, फिर आपको लगा फर्जी LOAN APP ने काट लिया, फर्जी LOAN APP ने काट लिया। ऐसे हा हुल्ला मत करा करो, फालतू में आपका दिमाग की नस फट जाएगी इस टेंशन में, इसलिए आपको नुकसान होने वाला है। ऐसे टेंशन एकदम मत लिया करो। फिर भी आपको नहीं समझ में आ रहा तो इन भाई की तरह हमें अपनी समस्या भेजो, हम उसकी जांच करेंगे, फिर आपको पूरी समस्या का समाधान देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो दोस्तों अगर आप किसी फर्जी ऐप से परेशान हैं तो आप मुझे बताएं, मैं उसको पूरा एक्सपोज करूंगा। चैनल पे आके इंटरव्यू तो हम उसकी पूरी फाड़ेंगे, ऐसी तैसी करेंगे, लोगों को पता चले कि हाँ कितना लोग परेशान है। चैनल पे आके इंटरव्यू दो, ऑडियो वीडियो कोई भी एविडेंस है फिर भी मुझे भेजो, मैं आपको पूरा आपके साथ हूँ और हम उसको पूरा एक्सपोज करेंगे, ठीक है ना। और अब तक हम आठ सौ से ज्यादा लोगों का जो LOAN है ना उनका पैसा दिलवा चुके हैं, जिन लोगों ने फर्जी LOAN APP ने पैसा कमा दिया था, किसी ने एक लाख पचास हजार, दस हजार, बीस हजार, दो लाख, तीन लाख, तो इस तरह से हम करा चुके हैं। पूरी रकम तो खैर नहीं करा सकते, लेकिन हाँ जितना पैसा मिल जाए उतना अच्छा ही है, तो इस तरह से मैं करा देता हूँ, तो आप भी अपना पैसा वापस करवा सकते हैं। उम्मीद है पूरी बात समझ गए होंगे। तब चलते हैं, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, सत्यमेव जयते।